उत्तर प्रदेश के पूर्व सीएम Akhilesh Yadav की एक तस्वीर वायरल हो रही। वायरल तस्वीर में उन्हें जूते पहनकर महिलाओं एवं बच्चियों को खाना बांटते हुए देखा जा सकता है। इसे शेयर करते वक्त ये दावा किया जा रहा है कि नवरात्रि में हुए कन्या पूजन के दौरान Akhilesh Yadav ने जूते पहनकर बच्चियों को खाना परोसा था। इसे शेयर करते वक्त एक यूजर ने लिखा, नवरात्रि में जूता पहनकर कन्या को भोजन कराते Akhilesh Yadav, भावी मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश। अब बताओ मित्रों, इनकी सोच कितनी ऊंची है। हमने जब इस दावे की पड़ताल की तो हमने ये दावा गलत पाया। गूगल रिवर्स सर्च करने पर हमें यह तस्वीर पत्रिका मैगजीन के 2016 की एक रिपोर्ट में मिली। इस रिपोर्ट के मुताबिक अखिलेश सरकार ने 2016 में हौसला पोषण स्कीम की शुरुआत की थी। इसमें गर्भवती महिलाओं और कुपोषित बच्चों को पौष्टिक आहार दिया जाता था। Akhilesh Yadav ने अपनी पत्नी डिंपल यादव के संग इस योजना की शुरुआत की थी। इसी कार्यक्रम के दौरान की यह तस्वीर है। इसमें Akhilesh Yadav एक महिला को खाना परोसते हुए देखे जा सकते हैं। खाना देते वक्त उनका जूता खाने की थाल के बिल्कुल बगल में है। आगे अपनी पड़ताल में हमने पाया कि Akhilesh Yadav ने खुद इस तस्वीर को 15 जुलाई 2016 को ट्वीट किया था। इसे शेयर करते वक्त उन्होंने हौसला पोषण योजना के द्वारा गर्भवती महिला और बच्चों को पौष्टिक भोजन देने की बात कही थी। हालाँकि उस वक्त भी इस फोटो के लिए Akhilesh Yadav की काफी किरकिरी हुई थी। लोग उन्हें यह कहकर ट्रोल कर रहे थे कि इस योजना का उद्देश्य पौष्टिक और हाइजीनिक खाना देने की है। वहीं Akhilesh Yadav खुद ही जूते पहनकर परोस रहे हैं, तो खाना हाइजीनिक कैसे हो सकता है। कुल मिलाकर Akhilesh Yadav की 2016 की तस्वीर को हाल का बताकर उसे गलत दावे के साथ शेयर किया जा रहा है। The Logical Indian एक स्वतंत्र और public oriented digital news platform है। हम विश्वास करते हैं सच सामने लाने में, क्योंकि हमारा मानना है कि हम अकाउंटेबल हैं अपने ऑडियंस के प्रति। हमारी पत्रकारिता आपके द्वारा संचालित है और आपके लिए समर्पित है। इसलिए हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि स्वतंत्र पत्रकारिता को मजबूत और सशक्त बनाने में अपना योगदान दें। नीचे दिए लिंक पर जाकर अपना सहयोग दें और स्वतंत्र पत्रकारिता को जिंदा रखें।